बोलिवुट के टोप डारेक्टर्स की लिष्ट में शामिल होते हैं रोहित शेटी उनकी फिल्मों में जब कारे हवा में उड़ती हैं तो बॉक्स ओफिस के रिकोर्ड्स टूट जाते हैं मगर दिलवाले के साथ रोहित का जादू नहीं चला और फिल्म अप एक शाओ पर खरी नहीं उतरी रोहित इस फिल्म के फैलियोर के लिए अपनी सोज को जिम्मेदार मानते हैं उन्होंने कहा वो पहली फिल्म थी जो मैंने अपनी कमिक्शन से नहीं बनाई वो पहली और अंदिम फिल्म होगी जो मैंने बिना कमिक्शन के बनाई शाहरुक और काजोल की जोरी को लेकर मेरे उपर प्रेशर बन गया था क्योंकि दोनों का रोमांटिक पहलू हमेशा काम्याब रहा है फिर फिल्म से कोमेडी कटती चली गई थी फिर दो भाईयों की कहानी भी कटती चली गई और रोमैंस बरता चला गया तो ओरिजिनल स्क्रिप्ट पर हम शूट ही नहीं कर पाए पूरा मामला मिस्वायर हो गया बहरहल इस गलती से रोहित ने सबग लिया है और दै क्या है कि वही फिल्म बनाएंगे जिससे वो पूरी तरह कंविंस हो आपको बता दें कि पिछले दिनों खबर आई थी कि फिल्म फ्लोब होने के कारण रोहित और S.R.K के बीच कुछ मतबेद हुआ है लेकिन अब इन सारी खबरों को रोहित शेटी ने अफवा करार दिया है